चुनावी माहौल में नेताओं के वादों का सिलसिला जारी है, लेकिन आप जिस नेता को अपना कीमती वोट देने जा रहे हैं, क्या आपको चुनावी समय में उतरे उम्मीदवारों के बारे में पूरी जानकारी है? अगर नहीं है तो हम आपकी मदद कर सकते हैं। हमारे प्रोग्राम नो your candidate, जिसमें आप अपने नेता को अच्छी तरह से जान सकेंगे। आज हम आपको दिखाएँगे कानपुर के किदवई नगर से कांग्रेस प्रत्याशी Ajay Kapoor की ग्राउंड जीरो रिपोर्ट। देखिए Ajay Kapoor के साथ हमारे संवाददाता की ये खास बातचीत।
स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम केवाईसी में और आज हमारे साथ मौजूद हैं कानपुर के किदवई नगर से कांग्रेस के प्रत्याशी Ajay Kapoor जी। अगर Ajay Kapoor जी की बात करें तो ये इकलौते ऐसे प्रत्याशी रहे हैं कानपुर के जिन्होंने लगातार, चाहे किसी की भी लहर रही हो, सपा, बसपा या भाजपा, लेकिन उन्होंने अपनी सीट पर जीत दर्ज कराई है। आज उनसे बात करते हैं। अजय जी, सबसे बड़ी बात तो यह है कि आपकी सीट वो सीट है अमेठी के बाद जहाँ पर सपा और कांग्रेस दोनों के प्रत्याशी खड़े हो रहे हैं हाल फिलहाल, अगर आज की तारीख में बात करें तो ये गठबंधन का क्या होगा फिर वहाँ?
देखिए, ये हाईकमान का निर्णय है। मैं कांग्रेस का प्रत्याशी हूँ और माननीय मुख्यमंत्री जी का मेरे पर आशीर्वाद है और दोनों दोनों लोगों के गठबंधन से, क्योंकि मेरी दोनों परिवारों में मैं परिवार का सदस्य हूँ और दोनों मिलकर लड़ेंगे, ऐसा मेरा विश्वास है।
अजय जी, अगर पिछले चुनाव की बात करें तो आ, काफी कम मार्जिन से आपकी जीत हुई थी। इस बार ऐसा आप क्या करने जा रहे हैं जिससे कि वो जो जीत का अंतर है वो बढ़ जाए?
देखिए, पिछली बार नया विधानसभा क्षेत्र बना था और यहाँ पर ये चुनाव मैं जो लड़ रहा हूँ, यहाँ के लोगों ने मुझे विकास के लिए चुना था। मैंने Uttar Pradesh की 403 विधानसभा क्षेत्रों में माननीय मुख्यमंत्री से तीसरे नंबर का पैसा इस किदवई नगर विधानसभा क्षेत्र के लिए लिया। इसके क्षेत्र का हुलिया बदलने में मेरे से जो भी पिछले पाँच सालों में बन पड़ा, मैंने अपना खून पसीना एक करके इस क्षेत्र का हुलिया बदलने का काम किया और यहाँ के लोग विकास चाहते हैं। मैंने इस क्षेत्र के लोगों को ये यहाँ पर मेरा विचार था कि Ajay Kapoor के तीन विचार, पानी, बिजली, सड़क सुधार, मैंने इन तीनों कामों को मजबूती के साथ करके यहाँ के लोगों के चरणों में रखा है। अब मेरा यहाँ के लोगों से वचन है कि मैं Uttar Pradesh में सबसे अच्छी विधानसभा किदवई नगर विधानसभा क्षेत्र को बनाऊंगा और यहाँ के लोग इस बार विकास की लड़ाई लड़ेंगे और इस बार जनता यहाँ पर चुनाव लड़ रही है, विकास यहाँ पर चुनाव लड़ रहा है। Ajay Kapoor तो उनका एक प्रतिनिधि के रूप में, केवल एक उनके सेवक के रूप में उनकी सेवा में समर्पित है और इस बार Uttar Pradesh में सबसे ज़्यादा मतों से अगर किसी क्षेत्र में जीत होगी तो वो किदवई नगर विधानसभा क्षेत्र होगा।
अगर हम कानपुर की बात करें तो आप एकमात्र ऐसे कांग्रेस के विधायक रहे हैं जिन्होंने पिछले कई सालों से लगातार जीत दर्ज कराई है। ऐसे कौन से मुद्दे हैं, अगर आप फिर से एक बार जीतते हैं तो जनता के ऐसे कौन से मुद्दे हैं जिनको आप पूरा करना चाहेंगे?
देखिए, जनता के मेरे लिए केवल मेरे मेरी इच्छा, जीवन की इच्छा है कि मेरा कानपुर दक्षिण क्षेत्र वो पूरे भारतवर्ष में सबसे एक परिवार के, ये एक ऐसी विधानसभा क्षेत्र है जहां पर नेता नहीं बेटा चुनाव लड़ रहा है, वहां के सेंटीमेंट्स चुनाव लड़ रहे हैं। ये भारतवर्ष में आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगा। दूसरा नंबर, यहाँ पर इसका संपूर्ण विकास मुझे कराना है। मैं विकास के मार्ग पर, पर तो दक्षिण को ले गया हूँ, लेकिन Uttar Pradesh के अंदर इसे एक नंबर की विधानसभा बनाना मेरा लक्ष्य है और इस लक्ष्य को मैं पूरा करके यहाँ के अपने परिवार के लोगों के चरणों में रखूंगा।
तो ये थे Ajay Kapoor जी, जिनका ये कहना था कि यहाँ की जनता, किदवई नगर की जनता उनके साथ दिल से जुड़ी हुई है और कहीं ना कहीं वो अपनी जीत सुनिश्चित मान रहे हैं। कैमरामैन शारिक खान के साथ अनुराग अग्रवाल, India Voice, Kanpur.